नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बोर्ड के रिगार्डिंग आई फ्रॉड कॉल से आप कैसे बचोगे और दोस्तों क्या रिटेलर के साथ भी लापू बैलेंस को लेकर फ्रॉड हो सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूं इसी विषय के ऊपर कि रिटेलर के साथ लापू बैलेंस को लेकर फ्रॉड हो सकता है, जिसके बारे में आज की वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करना और इस वीडियो के बारे में आपकी दोस्तों क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर मार्केट के अंदर इस माम, इन मामलों में रिटेलर काफ़ी ज़्यादा तेज होते हैं कस्टमर के मुकाबले, क्योंकि दोस्तों उनके सामने इस प्रकार के यानी फ्रॉड कॉल यानी कि किसी के बैंक अकाउंट से पैसे निकल जाने की जो इन्फॉर्मेशन है वो सबसे ज़्यादा आती है। तो दोस्तों आज को मैं आपको बताने वाला हूं, यदि आप एक एयरटेल के रिटेलर हैं या दोस्तों आप एक वी के रिटेलर हैं, तो दोस्तों यदि आपके भी पास बोर्ड के रिगार्डिंग कोई कॉल आती है और दोस्तों यदि आप उसके कहे अनुसार उसको ओटीपी दे देते हो तो दोस्तों ऐसे में आपके साथ भी फ्रॉड हो सकता है और जो आपका बैलेंस है वो उसको भी आप गवा दोगे। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बता देता हूं इसका एक ताज़ा उदाहरण। दरअसल दोस्तों हमारी मार्केट के अंदर दो रिटेलर के पास यानी कि एयरटेल के रिटेलर थे दोनों भाई। तो दोस्तों यहाँ पर उनके पास यानी कि मार्केट के अंदर दो अलग अलग रिटेलर थे और उनके एयरटेल के लापू पर एक अनजान नंबर से कॉल आता है और वो बोलते हैं कि हम एयरटेल कंपनी से बोल रहे हैं, तो आपकी दुकान पर हमको बोर्ड लगाना है, तो इसके लिए आपको कुछ ओटीपी शेयर करनी होंगी, तो हम आपका जो है आपकी शॉप के लिए यहाँ पर बोर्ड जो है यानी कि बोर्ड तैयार करवा देंगे और आपकी शॉप पर बोर्ड लगवा देंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर ज़्यादातर रिटेलर भाइयों के पास दुकानों पर बोर्ड नहीं है। यदि आप एक नए रिटेलर हैं तो आपको बोर्ड हाल फिलहाल में नहीं मिला होगा। यदि आप एक पुराने रिटेलर हैं तो यहाँ पर काफ़ी सारे रिटेलर भाइयों के बोर्ड टूट जाते हैं, आंधी तूफान आते हैं या बारिश के मौसम में उनके बोर्डों की जो दुर्गति है वो हो जाती है। तो दोस्तों ऐसे में हर रिटेलर चाहता है कि उनकी दुकान पर एक नया बोर्ड लगे। तो दोस्तों हमारे उन जो रिटेलर भाई थे हमारी मार्केट के अंदर, उन्होंने बोला चले ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने जो है लॉगिन के लिए जब प्रोसेस किया, जब ओटीपी जाती है तो वो ओटीपी उनको बता दी और जो उनका लॉगिन पिन था उन्होंने वो भी उनको बता दिया। अब बारी आती है दोस्तों यहाँ पर एम पिन के बारे में। एम पिन दो प्रकार से यहाँ पर जो है, एक तो चेंज, यदि आपको अपना एम पिन के बारे में इंफॉर्मेशन है तो आप पुराना पिन डालेंगे जो रिचार्ज पिन होता है, और नया पिन डालेंगे आप जो है नया पिन बना लेते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आपके पास एम पिन नहीं है तो ऐसे में आप अपने एम पिन को फॉरगेट करते हैं यानी रीसेट करते हैं। तो दोस्तों ऐसे में जब रीसेट के ऑप्शन पर क्लिक किया जाता है तो लापू पर एक और ओटीपी जाता है एम पिन रीसेट की। तो दोस्तों ऐसे में जो है यदि आ, उन रिटेलर वो रिटेलर भाई समझ गए कि यहाँ पर उनका एम पिन जो है वो चेंज किया जा रहा है, तो दोस्तों यहाँ पर जो उन्होंने तेजी से आके अपना जो है Airtel मित्र एप्लीकेशन का फिर से उन्होंने जो लॉगिन पासवर्ड है वो चेंज किया और यहाँ पर तुरंत ही उन्होंने एक्सेस अपने हाथों में ले लिया। तो दोस्तों ध्यान रखना, यदि आपके पास भी कोई इस प्रकार की कॉल आए तो आप सावधान हो जाइए। यदि आपके मार्केट के अंदर कोई भी बोर्ड लगाने का यानी तैयारी होती है, कोई प्रोसेस होता है, तो उसके बारे में आपके एरिया के जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो आपको पहले ही सूचना दे देंगे, या जो आपके डीएससी या एफएससी आपकी शॉप पर आते हैं वो आपको पहले ही बता देंगे भाई बोर्ड लगेगा। तो यहाँ पर जो है बंदे या तो आपकी शॉप पर आ जाएंगे। इस चीज़ का खास ध्यान रखना कि अपनी ओटीपी किसी से शेयर ना करें, जिससे कि आपको अपने बैलेंस को खोना पड़े। तो दोस्तों यहाँ पर उन भाइयों ने समझदारी दिखाई और एमपिन को, एमपिन जो उन्होंने रीसेट के लिए ओटीपी आया था वो नहीं दिया, जिससे कि उनका जो बैलेंस था Airtel मित्र एप्लीकेशन अंदर, अंदर वो बच गया। दोस्तों यदि आप किसी भी कंपनी के रिटेलर हैं और आप धोखाधड़ी से बचना चाहते हैं तो ऐसे अनजान कॉलों से दूर रहें, ऐसे लोगों का तुरंत फ़ोन काटें और अपनी सूचना अपने एरिया के डिस्ट्रीब्यूटर को जरूर दें। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएगा। मैं लेता हूँ इजाज़त, मिलेंगे आपसे फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।